बर्फीले जगह पर बहुत सारे Penguins एक लाइन बनाकर कहीं जा रहे होते हैं। तभी लाइन के बीच में एक पेंगुइन नीचे गिर जाता है। इसके गिरने की वजह से इसके पीछे वाले सभी Penguins भी नीचे गिरने लगते हैं। तभी इन पेंगुइन के बीच से तीन होशियार पेंगुइन लाइन से बाहर हो जाते हैं, जिससे बाकी के Penguins गिरने से बच जाते हैं। ये तीनों Penguins वही खड़े होते हैं। तभी इनके पास से एक पेंगुइन का अंडा गुजरता है, जिसे देखकर एक पेंगुइन इस अंडे को बचाने निकल पड़ता है। आगे गहरा समंदर होता है, इसलिए ये पेंगुइन अपने आप को रोकने लगता है, लेकिन बर्फ होने की वजह से ये पेंगुइन अंडे से जा टकराता है, जिससे अंडा नीचे गिरने लगता है। वहीं वो अंडा बर्फ का गोला बनकर नीचे गिरता है और वहां से फिसलकर एक नाव पर चला जाता है। लेकिन इस नाव पर कुछ खतरनाक लेपर्ड सील घूम रहे होते हैं। तभी वहां न्यूज बनाने आए कुछ इंसान इन Penguins को नीचे ढकेल देते हैं। ये तीनों Penguins बर्फ का गोला बनकर नीचे उतरते हैं। तभी एक पेंगुइन जल्दी से जाकर इस अंडे को अपने अंदर निकल लेता है। उसके बाद ये तीनों Penguins वहाँ से भागकर एक बड़े से तीर के ऊपर चढ़ जाते हैं। उसके बाद जब ये सील इन पर हमला करने आते हैं तब तीर चल जाता है और ये तीनों पेंगुइन उड़कर एक बर्फीले आइलैंड।